नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर SANDEEP। दोस्तों हाजिर हूँ आपके सामने अपनी नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों मैं आज ये एक भस्म तैयार कर रहा हूँ। इसका नाम है दोस्तों त्रिभंग भस्म, कुश्ता सहदाता भी इसे कहते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही पावरफुल भस्म है। इसकी खासियत की बात की जाए तो दोस्तों जिन मेरे भाइयों को धात की शिकायत रहती है, चिपचिपा पानी आता है, कतरे आते रहते हैं, स्वपन दोष होता है, मसाना कमज़ोर है, मैदे की गर्मी है, जिगर की गर्मी है, या जिन्हें शुगर की दिक्कत है, तो उन मेरे भाइयों के लिए ये बहुत ही लाजवाब चीज़ है। बहुत सारे मेरे भाई ऐसे भी हैं जो कई कई महीने दवा खाते हैं, उनके मसाने की गर्मी ठीक नहीं होती, मैदे की गर्मी ठीक नहीं होती, चिपचिपा पानी आना बंद नहीं होता, स्वपन दोष होना बंद नहीं होता, धात आनी बंद नहीं होती, या ये दिक्कतें एक बार रुक भी जाती हैं तो फिर दोबारा से शुरू हो जाती हैं। तो उन मेरे भाइयों के लिए ये चीज़ बहुत ही लाजवाब है, बहुत ही लाजवाब। इसे दोस्तों एक रत्ती के बराबर यूज करना होता है सुबह शाम, शहद के साथ या मलाई के साथ या मक्खन के साथ, इन तीनों में से आप किसी भी चीज़ के साथ इसे मिक्स करके यूज कर सकते हैं। तो जो मेरे भाई 15-20 साल से ऐसी समस्याओं से जूझ रहे हैं, धात स्वपन दोष, मसाने की गर्मी, मैदे का कम, मैदे की कमजोरी, बार-बार पेशाब आना, तो वो मेरे भाई 10 से 15 दिन इसे यूज करें, उनकी दिक्कत जड़ से ख़त्म हो जाएगी हमेशा के लिए, और दोबारा से ये ऐसी कोई भी समस्या उन्हें नहीं होगी। तो दोस्तों इसे बनाने का तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ। इसे बनाने के लिए दोस्तों तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है, सिक्का, कली और यशद। दोस्तों यशद एक बहुत ही मजबूत पत्थर होता है, इसकी भस्म भी बनाई जाती है और यशद पत्थर की खरलें भी बनती हैं। तो इसे बनाने का तरीका मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको यशद पत्थर को ईमान दस्ते के अंदर कूट के बारीक उसका पाउडर बना के उसे कपड़ छान कर लेना है। कपड़ छान करने के बाद आपको उसे गुलाब जल डाल के किसी खरल, मजबूत खरल में डाल के उसकी रगड़ाई करनी है। दोस्तों इस तरीके से गुलाब जल डालना है और इस तरीके से रगड़ाई करनी है। तो लगभग लगभग दोस्तों 15-20 घंटे इसकी रगड़ाई करने के बाद उसकी टिक्की बना लें। टिक्की बनाने के बाद उसे 40 किलो उपलों की आग दे दें। वो आपकी यशद भस्म तैयार हो जाएगी, उसे आप अलग रख लें और उस यशद भस्म के बराबर कली और सिक्का दोनों चीज़ें लेके उन्हें शुद्ध कर लें। शुद्ध करने के बाद आप उसके बराबर मात्रा, मतलब जितना वजन हमारी इन तीनों चीज़ों का है, यशद भस्म, हमारी कली और सिक्का, इन तीनों का जितना वजन है उतना शुद्ध पारा ले लें और इसके छोटे छोटे टुकड़े करके आप पारे में डाल के और इसकी रगड़ाई करें इस तरीके से। तो रगड़ाई करने के बाद पारा कली को और सिक्के को खा जाएगा। उसके बाद आपको इसमें यशद भस्म डाल देनी है और अच्छे से रगड़ाई कर देनी है। अच्छे से रगड़ाई करने के बाद इसमें आप एलोवेरा का रस डालते जाएं और खरल करते जाएं। सात आठ घंटे खरल करने के बाद दोस्तों इसकी टिक्कियां बना लेनी है और इसे दस किलो उपलों की आग दे देनी है। उसके बाद इन टिक्कियों को निकाल के आग देने के बाद जब ये टिक्कियां आप निकालोगे फिर उन्हें इसी खरल में डालना और टिक्कियों को खरल कर लेना है। खरल करने के बाद फिर इसमें आप एलोवेरा का रस डालें और खरल करते जाएं और उसके बाद दोस्तों फिर आपको टिक्कियां इसकी बना लेनी है और इसी तरीके से आपको सात आग देनी है। पहली बार जो आग देनी उसमें हमें पारा मिलाना है, जो अगली आग देनी उसमें खाली एलोवेरा का रस ही मिलाना है। तो इसी तरीके से दोस्तों सात आग देने के बाद आपकी बहुत ही पावरफुल त्रिभंग भस्म तैयार हो जाएगी। और ये दोस्तों पंद्रह दिन के अंदर कितनी भी ज़्यादा धात क्यों ना आती हो, उस चीज़ को जड़ से ख़त्म कर देगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आने वाले टाइम में मैं आपको और भी बहुत अच्छी अच्छी जानकारियाँ दूंगा। धन्यवाद।